तो दोस्तों अगस्त का महीना है और marvel की एक टीवी सीरीज़ आने वाली है जिसका नाम है she Hulk और उसे प्रमोट करने के लिए marvel एकदम मूड पे आ गया है। यानी आप लोग देख सकते होंगे पिछले काफ़ी दिनों से हम लोग को बहुत सी ऑफिशियल क्लिप देखने को मिल रही है, जिसमें से एक कल की क्लिप है जो कि काफ़ी गजब है, जो कि she Hulk की ओरिजिन को बताती है। चलिए आज हम लोग उसको समझने की कोशिश करेंगे और जानेंगे क्या ये वर्ल्ड वॉर हल्क से भी कनेक्ट हो जाएगी, यानी कि आगे जाके इसकी टीवी सीरीज देखने के बाद हम लोग को हल्क के सोलो मूवी देखने को मिल सकती है। भाई आज हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों कंप्लीट वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग कर दीजिए वीडियो को लाइक और कमेंट करके बताइए आप प्रोफेसर हल्क अबोमिनेशन को डिफीट कर सकता है। साथ ही साथ जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी ComicBook Talks फैमिली का हिस्सा बन जाइए। तो दोस्तों हम लोग शुरुआत करते हैं बिल्कुल नई अपडेट से। अब सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे जो क्लिप आई है इसमें हम लोग देख सकते हैं जेनिफर वॉल्टर्स और ब्रूस बैनर को, जो कि कार से कहीं जा रहे थे, और यहाँ पे Jennifer Walters captain Steve Rogers का काफ़ी ज़्यादा मजाक भी उड़ा रही थी। इस पे यहाँ पे डॉक्टर ब्रूस बैनर, जो कि स्टीव रॉजर्स को काफ़ी लंबे समय से जानते हैं, वो बस हंस रहे थे। यहाँ पे जेनिफर का कहना था कि जब तक वो ऐसे पतले से कैप्टन स्टीव रॉजर्स थे, यानी कि जब तक उन्हें सुपर सोल्जर सीरम नहीं मिला था, तब शायद उनकी कोई गर्लफ्रेंड नहीं थी। उसके बाद जैसे वो सुपर सोल्जर बन गए, उनके पास इतना मिशन आया, फिर वो बर्फ में जम गए थे। उसके बाद उनके पास सारे काम आ गए, जैसे कि Avengers, Age of Ultron, Infinity War, Endgame, कि वो काफ़ी लंबे समय तक बिजी रहे। तो यहाँ पे she Hulk की थ्योरी के अकॉर्डिंग वो अभी तक वर्जिन है। और इस बात पे डॉक्टर ब्रूस बैनर को इसलिए हंसी आ रही थी क्योंकि यहाँ पे कैप्टन स्टीव रॉजर्स ने टाइम ट्रेवल किया था और बूढ़े होकर आए थे। इसका मतलब ये है कि अपनी बाकी की ज़िंदगी पैगी कार्टर के साथ बिता चुके थे और इसलिए डॉक्टर ब्रूस बैनर समझ गए थे कि जेनिफर आखिर चाहती क्या है, वो बस यहाँ पे कैप्टन अमेरिका की टांग खींच रही है। अब इन सब के बाद दोस्तों ये सब बातें चल रही थी, लेकिन तभी अचानक हम लोग देखते हैं एक बड़ी सी स्पेसशिप उनकी व्हीकल के सामने आ जाती है, जिसे देख के जेनिफर का कंट्रोल अपनी कार से एकदम खो जाता है और उसकी कार एग्जैक्टली वैसे गिरती है जैसे कि डॉक्टर स्ट्रेंज का एक्सीडेंट हुआ था एक तरीके से। मतलब कि marvel हर चीज़ को दूसरे चीज़ से रिफ्लेक्ट करने की थोड़ी कोशिश करता है। उन सब के बाद दोस्तों वहाँ पे वो क्लिप खत्म हो जाती है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट नोटिस करने वाली बात यह है कि अगर आप लोग स्पेसशिप देखेंगे, ये एग्जैक्टली वही स्पेसशिप है जो कि हम लोग को थॉर रैग्नारोक में दिखाई दी थी। यानी कि दोस्तों ये और कोई नहीं बल्कि ग्रैंड मास्टर की एरिया की है और मे बी ये अपने चैंपियन यानी कि ब्रूस बैनर के हल का पता लगाने आई हो और उसे फाइनली उसकी लोकेशन मिल गई हो जो कि हो अर्थ। और यहाँ पे स्पेसशिप जब आती है, ये ग्रैंड मास्टर नहीं हो सकते, हो सकता है उनका कोई आदमी होगा और यहाँ पे बस हल्क को पकड़ना आ ही रहा होगा, लेकिन तब तक उन दोनों का एक्सीडेंट हो जाता है। अब मज़े की बात यह है कि बहुत लोग ये थ्योरी बना रहे थे जो she Hulk के इवेंट्स हुए होंगे वो यहाँ पे स्नैप के पहले हुए होंगे, क्योंकि यहाँ पे जो ब्रूस बैनर है वो प्रोफेसर हल्क बने होंगे और उनका हाथ अभी भी ठीक है। लेकिन अगर आप लोग देखेंगे यहाँ पे जो सब बातें चल रही हैं, उनके हाथों में अभी तक बैंड लगा हुआ है। यानी दोस्तों एक चीज़ तो कंफर्म है, ये जो इवेंट्स हुए हैं वो एवेंजर्स एंड गेम के बाद के हैं और डॉक्टर ब्रूस बैनर का हाथ अभी तक हिल नहीं हुआ है। वैसा ऐसा कुछ हम लोग देखे थे शांगची की मूवी में भी, लेकिन फिर अचानक हम लोग she Hulk के टीजर ट्रेलर में ये भी देखते हैं, अगर आप लोग प्रोफेसर हल्क को नोटिस करेंगे कि वो बिल्कुल ठीक हो जाते हैं। तो ये सब कैसे हो गया? आप लोग इनके स्लिंग के बगल में देखेंगे तो एक डिवाइस लगा है जो कि इनको कंट्रोल करता है ब्रूस बैनर बने रहने में। अब दोस्तों जैसे इनके कार का एक्सीडेंट हुआ होगा, अगर आप लोग इनके हाथों पे नज़र डालेंगे तो ग्रीन कलर में चेंज हो रहा है, यानी एग्जैक्ट मोमेंट पे जब कार का एक्सीडेंट होता है वो डिवाइस टूट जाता है और जो ब्रूस बैनर है वो हल्क में कन्वर्ट हो जाते हैं, जिसकी वजह से दोस्तों अगर ये कम्प्लीटली प्रोफेसर हल्क की जगह इनक्रेडिबल हल्क बने होंगे तो उनका हीलिंग फैक्टर है वो दोबारा से सही हो जाएगा, जिसकी वजह से उनका हाथ फिर से ठीक हो जाएगा और यहाँ पे वापस से वो हम लोग को इनक्रेडिबल हल्क से प्रोफेसर हल्क में कन्वर्ट होते हुए नजर आएंगे, क्योंकि उनके माइंड को भी तो कंट्रोल करना है। यहाँ पे आप लोग जानते होंगे कि ब्रूस के पास दो ऑप्शन है, इनक्रेडिबल हल्क बन के और ताकत आजमाने का और यहाँ पे हीलिंग फैक्टर भी आ जाए, या फिर प्रोफेसर हल्क बन के हल्क की बॉडी के साथ ब्रूस का दिमाग रखने का। तो यहाँ पे ब्रूस बैनर भले कुछ समय के लिए हम लोग को इनक्रेडिबल हल्क के रूप में दिखाई दे, जिसकी वजह से उसका हार्ट ठीक हो जाए, लेकिन बाद में वो किसी डिवाइस की मदद से दोबारा से प्रोफेसर हल्क बन जाएगा और she Hulk को ट्रेनिंग भी देगा। लेकिन यहाँ पे अगली इंपॉर्टेंट बात आती है जो कि रिलेटेड है वर्ल्ड वॉर हल्क से। अब दोस्तों आप लोगों को तो पता होगा कि अगर हम लोग वो कॉमिक बुक पढ़ेंगे, हल्क था वो काफ़ी लंबे समय तक सकार प्लैनेट पे था, जिसकी वजह से दोस्तों उसकी शादी एक एलियन से हो गई थी और उसका बच्चा भी था। लेकिन यहाँ पे कॉमिक बुक में उसे सकार प्लैनेट पे भेजा कौन था? असल में दोस्तों पूरी इल्यूमिनाटी टीम थी जो कि उसे वहाँ पे भेज दी थी। उनको लगता था जो हल्क है वो अर्थ के लिए ठीक नहीं है। लेकिन दोस्तों अचानक क्या हुआ था, वो जो स्पेसशिप है उसी में अचानक से एक्सप्लोजन हो जाता था, जिसकी वजह से हल्क की जो वाइफ है और उसका बेटा है दोनों खत्म हो जाते थे। और यहाँ पे हल्क काफ़ी गुस्से में आ जाता था और प्लैनेट के फटने से भी यहाँ पे दोस्तों उसके पास काफ़ी रेडिएशन आ जाती थी, जिससे वो और ताकतवर हो जाता था। लेकिन एग्जैक्टली marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स की बात करें तो ऐसी तो कॉपी स्टोरी हम लोग को नहीं दिखाई देगी, बल्कि इसमें काफ़ी कुछ चेंजेस हम लोग को नजर आएंगे। लेकिन फिर भी अगर यहाँ पे ग्रैंड मास्टर हल्क के पीछे आ रहे हैं तो कुछ तो बात होगी। यानी इतना टाइम बीत गया, ऑलमोस्ट फाइव ईयर्स का टाइम गैप हो गया, इसके बाद ग्रैंड मास्टर को हल्क की याद आ रही है। या तो एक पॉइंट ये भी हो सकता है कि ग्रैंड मास्टर भी स्नैप का शिकार हो गए होंगे, हालांकि वो एक एल्डर बीइंग है तो उनका स्नैप होना थोड़ा मुश्किल हो सकता है, लेकिन फिर भी यहाँ सिनेमैटिक यूनिवर्स में कुछ भी दिखा सकते हैं। बात करें एक दूसरे ट्विस्ट की जो कि काफ़ी हैरान कर सकता है, ये जो सकारियन स्पेसशिप है इसमें और कोई नहीं बल्कि हम लोग को हल्क का बेटा नजर आएगा जो कि काफ़ी कूल है। यानी दोस्तों आखिरकार वो बड़ा हो गया होगा और यहाँ पे एलियन बायोलॉजी को कोई समझ नहीं सकता है। अगर वो बारह साल का भी होगा तो काफ़ी जल्दी बढ़ जाएगा। अगर हम लोग कैलकुलेट किया जाए तो हल्क को सकार पर है दो साल हो गए थे और पाँच साल का टाइम जंप हुआ था, तो ऑलमोस्ट सात साल होते हैं। लेकिन अगर यहाँ बच्चे की बात करें तो एलियन टेक्नोलॉजी या बायोलॉजी के हिसाब से वो और बड़ा हम लोग को दिखाई दे सकता है और इसलिए दोस्तों वो यहाँ पे आके अपने पापा से मिल रहा होगा। लेकिन इन सब के अलावा दोस्तों अगर हम लोग बात करें she Hulk की तो ये एग्जैक्ट मोमेंट होगा जिस समय जेनिफर वॉल्टर्स को ब्रूस बैनर का ब्लड मिलेगा, जिसके बाद आगे जाके वो हम लोग को she Hulk के रूप में दिखाई देगी। क्योंकि दोस्तों उसकी हालत इतनी क्रिटिकल हो जाएगी कि यहाँ पे ब्रूस बैनर को अपना ब्लड उसे देना पड़ेगा, ताकि उसके पास हीलिंग फैक्टर आ जाए और उसकी जो भी चोट वोट लगी हो वो सब ठीक हो जाए। लेकिन दोस्तों आगे जाके अगर वर्ल्ड वॉर हल्क की स्टोरी लाइन बनती है तो वो कैसी दिखाई जाएगी, क्योंकि अगर लोग कॉमिक बुक पढ़ेंगे तो वो काफ़ी डिटेल में। और यहाँ पे marvel स्टूडियोज़ का एक अजीब सा प्लान है, जो हल्क की मूवी है वो टीवी सीरीज़ में कन्वर्ट करना चाहता है, उस टीवी सीरीज़ को हॉल में रिलीज़ करेगा ताकि ऑडियंस को काफ़ी मज़ा आए। लेकिन क्या ये टेक्निकली पॉसिबल है? हाँ, मैं मानता हूँ कि यहाँ पे उसे डिटेल में दिखाना काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। यहाँ पे अगर आप लोग बात करें मिस marvel की तो वो कुछ कंट्री में हॉल में लगी भी थी का एपिसोड। लेकिन दोस्तों अगर हम लोग बात करें वर्ल्ड वॉर हल्क की तो ये थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। अगर हम लोग बात करें मूवी की तो उसका टाइम ड्यूरेशन तीन से चार घंटे का होना चाहिए, तभी ऑडियंस को मज़ा आएगा। वैसे अपने करंट यूनिवर्स के हल्क की हालत तो देख के मुझे लग रहा था कि यहाँ पे जो भी वर्ल्ड वॉर हल्क मूवी बनेगी वो किसी ऑल्टरनेट रियलिटी में होगी, कि अभी तक तो अपने सिनेमैटिक यूनिवर्स में इल्यूमिनाटी भी नहीं दिखाई दिए। लेकिन दोस्तों अगर marvel अपने हल्क को एक चांस देना चाहता है तो आखिरकार क्यों नहीं। वैसे आप लोग को पता है कल की डेट में एक दो और फोटो आई थी जिसमें हम लोग अबोमिनेशन को भी देख सकते थे, जो कि अच्छी तरीके से कपड़े उपड़े पहना था और उसकी शक्ल से लग रहा था कि वो अपनी बॉडी के कंट्रोल में है। यानी दोस्तों यहाँ पे ये भी हो सकता है कि अबोमिनेशन को भी काफ़ी ट्रेनिंग मिली हो वोंग के थ्रू, जिसकी वजह से वो अपना दिमाग कंट्रोल करके अपनी बॉडी भी कंट्रोल कर पाए हो। दोस्तों अगर हम लोग बात करें यहाँ पे इनक्रेडिबल हल्क मूवी की, तो यहाँ पे अबोमिनेशन भी काफ़ी अनकंट्रोल वे में नजर आ रहा था, लेकिन अब आगे जाके वो भी काफ़ी शांत हो गया है। अब दोस्तों अगर अबोमिनेशन के पास अपना खोया हुआ दिमाग वापस आ गया है तो यहाँ पे वो एक टीम ज्वाइन कर सकता है जो कि है थंडरबोल्ट्स। हालांकि यहाँ पे ऑडियंस उसके अलावा एक और मेन कैरेक्टर को देखना चाहती है जो कि थंडरबोल्ट्स बनाया था, वो और कोई नहीं बल्कि है जनरल रॉस। अब देखना यह है कि marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स में क्या रेड हल्क की एक कास्टिंग होती है कि नहीं, और क्या वो हम लोग को she Hulk के किसी एपिसोड में दिखाई देता है कि नहीं, क्योंकि वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो दोस्तों ये थी एक amazing update related to she Hulk की नई क्लिप के ब्रेकडाउन की। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वैसे आपकी ये वीडियो इस पर्टिकुलर टॉपिक पे अपनी व्यू जरूर कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आप ऐसे सुपर हीरो कंटेंट एंजॉय करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे सुपर हीरो फैमिली का हिस्सा बन जाएगा।